Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे Israel के पीएम बेंजामिन Netanyahu के घर में एक ड्रोन जाके गिरा और वहाँ ब्लास्ट भी हुआ। Israel के तरफ से कहा गया है कि इसमें कुछ कैजुअलिटीज नहीं है। ऑन the other side उस टाइम बेंजामिन Netanyahu और उनके जो धर्मपत्नी है वो वहाँ घर में नहीं थे, वो कुछ देर पहले ही निकले थे। हो सकता है कि अगर वो घर पे रहते at that point of time कोई कैजुअलिटी होने का चांसेस हो सकता था। ऑन the other side अगर देखा जाए जब ये ड्रोन गिरा तब कोई ना कोई हताहत भी हो सकता था। मगर क्वेश्चन जो अराइज करता है कि भाई बेंजामिन Netanyahu जिसके पास इतना सबसे बढ़िया टेक्नोलॉजी है एयर डिफेंस सिस्टम का, उसके घर में कैसे ये ड्रोन जाके हिट कर सकता है? ये one of the major question है दुनिया में। आज आज के डेट में दुनिया के सारे कंट्रीज का एक ही क्वेश्चन है, कैसे बेंजामिन Netanyahu के घर में जाके ये ड्रोन गिर सकता है? क्या इस ड्रोन में कोई ऐसा टेक्नोलॉजी है जो Israel के ये जो एयर डिफेंस सिस्टम है, ये कोई एयर डिफेंस सिस्टम इसको डिटेक्ट नहीं कर पाया? तो चलिए थोड़ा सा एनालिसिस करने का कोशिश करते हैं और देखते हैं एग्जैक्टली क्या हुआ था। सबसे पहले हम लोग जानने का कोशिश करते हैं आज के डेट में Israel के पास क्या-क्या एयर डिफेंस सिस्टम है। प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें ऑफिशियली Israel के पास चार तरह के एयर डिफेंस सिस्टम है। पहला है आयरन डोम, दूसरा है डेविड स्लिंग, तीसरा है एरो टू और चौथा है एरो थ्री। तो ये सारे जो एयर डिफेंस सिस्टम है हर किसी का काम जो है वो अलग है। एक बार देख लेते हैं कि कौन सा एयर डिफेंस सिस्टम क्या काम करता है। पहले हम लोग शुरू करते हैं iron dome air defence system के साथ। आयरन डोम जो शॉर्ट रेंज रॉकेट है, साथ ही साथ जो ड्रोन है उनको एग्जैक्टली इंटरसेप्ट करता है और साथ ही साथ उन लोगों को मार के गिरा देता है। इसके बाद आता है डेविड स्लिंग जो टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल, साथ ही साथ लार्ज कैलिबर रॉकेट को इंटरसेप्ट भी करता है और उसको मार के भी गिराता है। उसके बाद जो बारी है वो है आपका एरो टू का। Arrow two one of the advance system है आज के डेट में Israel के पास। एरो टू का काम है जो मिसाइल हाई ऑल्टीट्यूड से आ रहा है, ऐसे जो बैलिस्टिक मिसाइल है उन लोगों को इंटरसेप्ट करना और उन लोगों को मार के गिराना। और इसके बाद आता है Arrow three. Arrow three no doubt आज के डेट में Israel के पास ऑफिशियली सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी है regarding air defence system. No doubt आज के डेट में Israel के पास सबसे एडवांस जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो है एरो थ्री। एरो थ्री का काम है जो अर्थ का एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर के बाहर जाके भी ये मिसाइल्स को इंटरसेप्ट कर सकता है और वहाँ उसको मार के गिरा सकता है। फॉर एग्जांपल जो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स होते हैं, मतलब दूसरे कॉन्टिनेंट से छोड़ा, छोड़ा जाता है, अगर वो मिसाइल्स कभी भी Israel के ऊपर आता है at that point of time, Arrow three उन लोगों को दुनिया के एटमॉस्फेयर के बाहर जाके भी गिरा सकता है। अगर Israel चाहे तो एरो थ्री स्पेस में भी कोई टारगेट को एंगेज कर सकता है।
तो नो डाउट इससे हम लोग को ये तो पता चल गया कि Israel का जो एयर डिफेंस सिस्टम है ये आज के डेट में दुनिया के वन ऑफ द बेस्ट है। और हम लोग अगर ये सारे एयर डिफेंस सिस्टम का जो काम है इसको एनालिसिस करें तो हम लोग को एक चीज़ पता चलता है कि ये जो ड्रोन आया था इसको अगर इंटरसेप्ट करके गिराना था तो वो जो काम था वो था आपका आयरन डोम का। तो आयरन डोम ने क्या अपना काम कंप्लीट नहीं किया या फिर आयरन डोम ये जो ड्रोन है इसको डिटेक्ट करने में फेल हो गया? प्रेजेंटली दुनिया के सारे कंट्री को यही जानना है, मगर ऑफिशियली आज के डेट में Israel के तरफ से इस बारे में कुछ बोला नहीं गया है कि आयरन डोम अपने तरफ से ये जो ड्रोन है इसको इंटरसेप्ट करने में फेल किया है या नहीं। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें Israel के जो बेंजामिन Netanyahu के स्पोक्स पर्सन है उनका कहना है कि आउट ऑफ थ्री एक ऐसा ड्रोन था जो Israel के पीएम बेंजामिन Netanyahu के घर में गिरा जहां ब्लास्ट हुआ, इसके वजह से कोई कैजुअलिटी नहीं हुआ था। ऑन द अदर साइड ये जो ड्रोन था ये लेबनान से छोड़ा गया। तो नो डाउट ये स्टेटमेंट सुनने के बाद हम लोग के मन में बहुत सारा क्वेश्चन अराइज करता है। पहला कि ये जो ड्रोन था एग्जैक्टली इसमें कौन सा टेक्नोलॉजी यूज हुआ था, क्या ये इतना एडवांस है जिसको Israel के जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो पकड़ नहीं पाया? ऑन द अदर साइड अगर ये लेबनान से छोड़ा गया है तो लेबनान और बेंजामिन Netanyahu के घर मतलब जो केसरिया टाउन है इसके बीच में भी अगर हम लोग डिस्टेंस देखें तो राउंड अबाउट 20 से 30 किलोमीटर के आसपास है। तो 20 से 30 किलोमीटर ये फ्लाई किया है और उस बीच में भी एक बार Israel के कोई भी डिफेंस सिस्टम इसको डिटेक्ट नहीं किया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें हम लोग को पता है कि भाई लेबनान का जो साउथ पार्ट है, मतलब Israel का जो नॉर्थ पार्ट के बाद लेबनान जहाँ से स्टार्ट हो रहा है, वहाँ अगर हम लोग देखें आज के डेट में Israel के जो सोल्जर्स है उन लोगों का दबदबा चलता है। प्रेजेंटली लेबनान के साउथ पार्ट में जहां Hezbollah एक टाइम में बहुत ज़्यादा एक्टिव था, प्रेजेंटली Hezbollah अपना जो पावर है वहाँ खो चुका है। तो प्रेजेंटली उस लोकेशन में Hezbollah आके अपने तरफ से ये ड्रोन को लॉन्च करना थोड़ा सा मुश्किल है। तो नो डाउट इससे यही क्लियर हो जाता है कि एटलीस्ट ये जो ड्रोन है 20 से 30 किलोमीटर Israel के धरती के ऊपर अपने तरफ से फ्लाई किया है, उसके बाद इन्होंने अपने तरफ से ये टारगेट को हिट करने का कोशिश किया है। नो डाउट कुछ हद तक ये टारगेट को हिट भी किया है, हो सकता है कि उसमें किसी का जान नहीं गया है, मगर जो लोकेशन में इसको भेजना था वो लोकेशन जो है ये आगे जाके वो लोकेशन में पहुंच गया है। तो इससे एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन अराइज होता है कि Israel के पास जो टेक्नोलॉजी है वो टेक्नोलॉजी क्यों ये ड्रोन को पकड़ नहीं पाया? क्या ड्रोन में जो टेक्नोलॉजी है वो Israel के टेक्नोलॉजी से भी और भी ज़्यादा है? जो मेजर क्वेश्चन है कि ऐसा ड्रोन कहाँ से आया? आज के डेट में अगर हम लोग पकड़े के लेबनान से Hezbollah ने अपने तरफ से ये ड्रोन भेजा है तो ऑब्वियसली Hezbollah के पास ये ड्रोन कहाँ से आया? अगर Hezbollah ने अपने तरफ से ये ड्रोन नहीं भेजा है, सोचिए कि अगर ईरान का कोई जाके वहाँ से ये ड्रोन लॉन्च किया तो ईरान के पास ऐसा टेक्नोलॉजी कहाँ से आया? जैसे हम लोग को पता है कि Hezbollah जो है वो टेक्नोलॉजी में उतना अपडेटेड नहीं है। फॉर एग्जांपल जैसे हम लोग को पता था जब पेजर अटैक हुआ, इसको लेकर हम लोग पहले भी डिस्कशन किया था, चैनल में बहुत सारा वीडियोस भी है पेजर अटैक को लेके।
ऑन द अदर साइड अगर Hezbollah ने ये ड्रोन मैन्युफैक्चर नहीं किया तो क्या ये ड्रोन ईरान ने मैन्युफैक्चर किया या फिर दूसरा कोई और कंट्री जो ईरान के दोस्त थे उन्होंने अपने तरफ से ईरान को या फिर Hezbollah को सप्लाई किया है? तो जो भी हो, ये सारा जो क्वेश्चन है ये अभी भी आंसर इसका अवेलेबल नहीं है क्योंकि हर कोई अपने तरफ से कुछ बोला नहीं है। On the other side Hezbollah के अगेंस्ट में ये जो वार है Israel और भी ज़्यादा आगे जाके एक्टिव कर देगा। चांसेस बहुत ज़्यादा है कि इसमें बहुत सारे जो Israel या फिर बेंजामिन Netanyahu का दुश्मन है वो लोग भी शामिल है। आज के डेट में अगर हम लोग बेंजामिन Netanyahu का दुश्मन को काउंट करने चाहे तो एक जो लिस्ट आता है ये काफ़ी बड़ा है, जिसमें अगर आप लोग ग्रुप्स को देखें, hamas है, Hezbollah है, यती है जो कि अमन से बिलोंग करता है। ऑन द अदर साइड अगर कंट्री को भी देखें तो हम लोगों को पता है कि भाई ईरान जो है ये काफ़ी एक्टिव है, कहीं ना कहीं कैसे ना कैसे करके वो लोग चाहते हैं कि भाई बेंजामिन Netanyahu को ख़त्म किया जाए या फिर Israel का ये जो स्टेप ले रहा है Israel अभी इसको कम्प्लीटली स्टॉप किया जाए। तो नो डाउट हम लोग इसमें कह नहीं सकते पर्टिकुलर कोई एक कंट्री के ऊपर हम लोग ब्लेम नहीं कर सकते। हो सकते हैं सब जो जितने सारे भी दुश्मन थे वो लोग एक साथ मिल गए हैं और उसके बाद ये प्लानिंग किया है। कि बेंजामिन Netanyahu के तरफ से एक स्टेटमेंट आया जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे और मेरे वाइफ को असैसिनेट करने का ये जो अटेम्प्ट है ये काफ़ी गलत किया है, जो भी किया है आगे जाके हम लोग इसका जवाब देंगे। और नो डाउट बेंजामिन Netanyahu जवाब देगा। हम लोग को जैसे पता है अगर हम लोग पिछला हिस्ट्री चेक करें तो Israel का अगर एक भी कोई सिटीज़न के ऊपर अटैक होता है Israel उसका जवाब देता है। और ये तो उनका पीएम है, उनका वाइफ है साथ में, तो ऑब्वियसली Israel इसको छोड़ने वाले नहीं है। मगर क्वेश्चन बहुत सारे हैं कि आज के डेट में Israel का जो सिक्योरिटी लेयर है, जैसे हम लोग को पता है कि one of the best air defence system है, उस एयर डिफेंस सिस्टम को कैसे ये ड्रोन ब्रेक किया, इस ड्रोन में कौन सा टेक्नोलॉजी यूज़ हो रहा है, कौन सा कंट्री इस ड्रोन को मैन्युफैक्चर किया है, इस ड्रोन को बनाने के पीछे जिस कंट्री का हाथ है क्या वो डायरेक्टली Israel का दुश्मन है या फिर उसके दोस्त जो है वो Israel का दुश्मन है। तो नो डाउट आपको एग्जैक्टली क्या लगता है कौन सा कंट्री इसके पीछे जिम्मेदार है, कौन, कौन सा कंट्री आज के डेट में Israel के जो दुश्मन है उन लोगों को बैकअप प्रोवाइड करके ऐसा ड्रोन सप्लाई कर रहे हैं या फिर जो भी है, आपको एग्जैक्टली क्या लगता है कमेंट कीजिए, क्योंकि कमेंट करने से मुझे पता चलता है कि आपका सोच क्या है। ऑन द अदर साइड ये जो किस्सा है ये इतना जल्दी खत्म होने वाला नहीं, बहुत ही जल्दी हम लोग देख सकेंगे कि आगे जाके Israel अपने तरफ से फिर से एक्शन ले रहा है और हो सकता है कि Israel अपने तरफ से जो अपना जो एक्शन है वो ऑलरेडी प्लान करके रखा है, क्योंकि Israel जो है वो बहुत ही सोच समझ के एक्शन लेता है। तो आगे जाके जो भी होगा आप लोगों को ऑब्वियसली अपडेट मिल जाएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों के लिए मैं फिर से बना दूंगा जब भी कोई नया अपडेट आता है। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L को जाकर सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस आपको मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो सोच है आपको क्या देखना अच्छा लगता है उन तक पहुंचता है और हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। इसके अलावा भी जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।